दोस्तों आज के वीडियो में बात करना चाहूंगी एक ऐसे डबल Candlestick पैटर्न के बारे में जिसके हेल्प से आप किसी भी स्टॉक या इंडेक्स को बिल्कुल टॉप पे सेल करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो पैटर्न का नाम है Bearish Engulfing। ये क्या होता है, किस तरीके से चार्ट पे इसको आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इसके according SL target entry point क्या होगा, एवरीथिंग इस वीडियो में समझेंगे। तो चलते हैं डायरेक्टली दोस्तों पहले चार्ट पे, और यहाँ पे आपको दिखाना चाहूंगी ये किस शेप का होता है। तो यहाँ पे देखिएगा आप लोग, ये है Bearish Engulfing पैटर्न। यहाँ पे देखिए, ठीक है, इसमें क्या है, तीन कैंडल का कॉम्बिनेशन है। First candle must be bullish, second bearish और थर्ड बियरिश होना चाहिए। ओके, आप देख सकते हैं हमेशा ये आपको टॉप पे मिलेगा, और जैसे ये फॉर्म होता है ना मार्केट में क्या होता है, यहाँ से गिरावट देखने को मिलती है। मीन्स कि यहाँ से क्या होता है, ट्रेंड चेंज हो जाता है। पहले क्या था, आप देखो यहाँ से कंटिन्यू मार्केट ऊपर जा रही थी, एक अप ट्रेंड में थी, बट जैसे ये फॉर्म हुआ यहाँ से गिरावट देखने को मिली, मीन्स कि इसका ट्रेंड क्या हुआ, चेंज हो गया। इसलिए कहते हैं कि ये क्या है, एक ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न है। ओके, बोर्ड पे एक एक पॉइंट दोस्तों क्लियरली समझते हैं। Bearish Engulfing, ओके, हमेशा आपको ये क्या मिलेगा, always form at top, form at top, ठीक है। सेकेंड थिंग, ये क्या है, डबल Candlestick पैटर्न है। डबल Candlestick पैटर्न है मींस कि इसमें टोटल कितने कैंडल का नीड होता है, थ्री, ठीक है। डबल Candlestick पैटर्न है, इसमें आपको तीन कैंडल देखने को मिलेगा। इसके अलावा ये क्या करता है, ये है trend reversal pattern. Trend reversal pattern means के ट्रेंड को क्या करता है, चेंज करता है, ठीक है। देखो यहाँ पे ये हो गया एक अप ट्रेंड, यहां पे आपको बिल्कुल चार्ट के टॉप पे दिखेगा इस तरीके का कैंडल यहाँ पे, ठीक है। ये देखो ये अप ट्रेंड, ये टॉप पे फॉर्म हुआ, जैसे ही फॉर्म हुआ इस कैंडल का लो ब्रेक हुआ, यहां से ट्रेंड चेंज, मींस कि यहां से बियरिश ट्रेंड स्टार्ट हो जाता है। ओके, तो इस तरीके से आप इसके हेल्प से सेल कर सकते हैं। बट आगे समझेंगे इसका साइकोलॉजी क्या होता है, ये ये इस शेप का क्यों होता है और किस तरीके से आप एसएल टारगेट भी फाइंड कर सकते हैं। ओके, देखिए सबसे पहले आपको क्या चाहिए, एक प्रॉपर अप ट्रेंड। ओके, तो यहां पे देखिएगा proper up trend, proper up trend कब फॉर्म होता है, यदि आप लोगों को पता हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि कई प्रीवियस वीडियो में हमने इस चीज को बताया है बहुत ही क्लियरली, ठीक है। तो यहाँ देखिएगा अप ट्रेंड कब फॉर्म होता है, तो जैसे ही यहाँ पे रिटेलर क्या करता है, रिटेलर बिल्कुल बॉटम में सेल करते हैं। क्या करते हैं, सेल करते हैं। उनको लगता है कि मार्केट यहाँ से और नीचे आ सकता है, इसलिए वो यहाँ पे क्या करते हैं, वो लोग बॉटम में सेल करते हैं, बट मार्केट यहाँ से ऊपर चला जाता है। फॉर एग्जाम्पल कोई स्टॉक है, 500 का रेट है अभी इसका, ठीक है, आपने सेल किया ये सोच के कि यहाँ से कहाँ आएगा, नीचे हो सकता है ये 400 आएगा, तो मेरे को 100 रुपीज पर शेयर का प्रॉफिट होगा।
बट होता क्या है, ये स्लोली 500, फिर ये 510, फिर यहाँ से स्लोली कहाँ जाता है 520, स्लोली 530। आप क्या करते हैं, कंटिन्यू सेल करते चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको तो पता है कि यहाँ से नीचे आएगा। आपने खुद एनालिसिस किया होगा या आपके किसी फ-, किसी फ्रेंड ने सजेशन दिया होगा, या फिर हो सकता है आपने न्यूज़ कहीं सुना होगा, ठीक है, कुछ भी रीजन हो सकता है जिसकी वजह से आपको क्या लग रहा था यहाँ से नीचे आ सकता है और आप सेल किए, ठीक है। और आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एवरेज करते चले जाते हैं, क्योंकि ये बहुत कॉमन सी बात है कि लॉस में सभी एवरेज करते हैं, ठीक है। अब देखो, आपने यहाँ भी सेल किया, यहाँ भी सेल किया, यहाँ भी सेल किया, कोई तो होगा जो यहाँ पे बाई कर रहा होगा, यहाँ भी बाई कर रहा होगा, यहाँ भी बाई कर रहा होगा, यहाँ भी बाई कर रहा होगा। ये बाई करने वाले कौन है? तो बाई करने वाले हैं ऑपरेटर। कौन है? ऑपरेटर है, जिनके पास में आपसे ज्यादा क्या है, आपसे ज्यादा फंड है, प्लस आपसे ज्यादा स्किल भी है, दोनों चीज आपसे कई ज्यादा, कई गुना ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे देखो ये लोग क्या करते हैं ना, बाय करते हैं, मीन्स कि डिमांड क्रिएट करते हैं, और इनका जो डिमांड है वो आपके सप्लाई से बहुत ज्यादा है। ड्यू टू दिस यहाँ पे क्या होता है, प्राइस नीचे नहीं आकर के प्राइस कंटिन्यू ऊपर चला जाता है, ठीक है। 530, 540, 560 ऊपर चला आता है। और जब ये ऊपर आएगा तो यहाँ पे क्या होता है, एक बुलिश कैंडल फॉर्म होती है यहाँ पे कंटिन्यू, ठीक है। अब देखिए आपको 500 रेट पे क्या लग रहा था कि स्टॉक बियरिश है, यहाँ से और नीचे जा सकता है, बट जैसे ही स्टॉक 550 पे आता है, अब आपको क्या लगने लगता है कि यहाँ से हो सकता है ये 600 जा सकता है। और आपके आसपास के लोग भी बोलते हैं कि हाँ यहाँ से ऊपर जा सकता है, ये स्टॉक काफी बुलिश है, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या करते हो, थोड़ा ध्यान समझिएगा। आप यहाँ पे क्या करते हैं, जो आपके पास में सेल पोजीशन था इससे आप एग्जिट हो जाते हैं लॉस बुक करके। ओके, क्या करते हैं, लॉस बुक करके एग्जिट हो जाते हैं। आप सोचते हैं कि चलो यहाँ पे, यहाँ से ये 50 पॉइंट ऊपर और जा सकता है, तो जो लॉस हुआ है आ, आज ही उसको रिकवर कर लेंगे, और आप ये सोच के यहाँ पे बाई कर लेते हैं। क्या करते हैं, अब आपने अपना पोजीशन चेंज कर दिया, ठीक है। आप क्या किया, आपने बाई कर लिया। देखिए यहाँ पे होता क्या है, आपको ये किस तरह से ट्रैक करता है इस बात को समझना। अब यहाँ देखिएगा, ये क्या है, बुलिश कैंडल है। ओके, ओपनिंग यहाँ पे, क्लोजिंग यहाँ पे। बुलिश कैंडल क्या होता है इसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बना रखा है, आप उसको देख सकते हैं। अब यहाँ देखना, ये जो कैंडल फॉर्म होती है ना, ये ऐसे जहां पे ये क्लोज हुआ ना वहीं पे ये ओपन होगा और ऐसे ये ऊपर जाएगा, ऐसे ऊपर जाएगा, मीन्स कि ये बुलिश मतलब ये मुरुबुजू टाइप से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। होता क्या है कि ये है एक रनिंग कैंडल। क्या है, रनिंग कैंडल है। रनिंग कैंडल मीन्स कि मान के चलो आप 9:15 आवरली टाइम फ्रेम का चार्ट है ये, 9:15 से 10:15 के बीच का ये रनिंग कैंडल है। ओके, तो इस टाइम में आपको क्या दिखेगा कि देखो ये सच में ऊपर जा रहा है, जो आपको कह रहा है आस, आपके आस पड़ोस के लोग जो कह रहे हैं, मीन्स कि न्यूज वाले हो या फ्रेंड हो, जो भी कह रहे हैं या आपको लग रहा होगा, तो ये सच में मतलब ऊपर जा रहा है, आपको ऐसा लगने लगता है, क्योंकि ये देखो कंटिन्यू ऊपर जाता है, ठीक है। तो आप क्या करते हो, आप बाय कर लेते हैं। बट जब क्लोजिंग होती है इस कैंडल की, उस टाइम में देखो इसका शेप चेंज हो जाता है। मीन्स कि ये जो इसका जो शेप था टेन फिफ्टीन में क्लोजिंग के टाइम में ये कैसा हो जाएगा, ये ऐसा ऐसा। ओपनिंग तो यही था, ठीक है, बट क्लोजिंग कहां पे होगी, क्लोजिंग होती है नीचे। यहाँ पे एक बियरिश कैंडल फॉर्म हो जाता है और नेक्स्ट कैंडल भी बियरिश फॉर्म होता है, ठीक है। अब क्या हुआ, आप यहाँ पे टॉप पे बाई किए, आपको लगा यहाँ से ऊपर जाएगा, आपने बाई कर लिया, बट एक्चुअल में क्या हुआ, यहाँ से मार्केट रिवर्स हुआ और यहाँ से देख सकते हैं नीचे गिर गया, ठीक है। इसके पीछे रीजन क्या था, तो यहाँ पे देखो जो ऑपरेटर बॉटम में बाय किया था तो ये प्रॉफिट बुक करेगा ना, ठीक है। प्रॉफिट बुक कैसे करेंगे, नीचे बाय था, ऊपर जाके क्या करेंगे, सेल करेंगे। Profit book plus fresh sale भी करते हैं। मीन्स कि आप हो गए बाय करने वाले, तो ये क्या करेंगे, ये सेल करेंगे, ठीक है, टॉप पे सेल करेंगे। और जैसे सेल करेंगे, अब इनका सप्लाई क्या होगा, सप्लाई ग्रेटर देन डिमांड, ठीक है। जैसे सप्लाई ग्रेटर देन डिमांड होगा, प्राइस ऊपर नहीं जाके प्राइस क्या होगा, यहां से नीचे। और जैसे ही थर्ड कैंडल बियरिश फॉर्म होगा और इसका लो ब्रेक होता है, तो मार्केट यहां से ट्रेंड चेंज कर लेता है, यहां से नीचे आ जाता है, ठीक है। अब देखिए आपने बॉटम में क्या किया था, सेल किया था, यहां भी लॉस। टॉप पे क्या किया, बाय किया, यहां भी लॉस। मीन्स कि आपको कोई प्रॉफिट हो ही नहीं सकता है, ठीक है, क्योंकि आप उल्टा काम कर रहे हैं। बॉटम में क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, टॉप पे बाई कर रहे हैं। बट ये ऑपरेटर क्या कर रहे हैं, टॉप पे सेल कर रहे हैं, बॉटम में बाई कर रहे हैं, यहां भी प्रॉफिट, यहां भी प्रॉफिट। ओके, तो आज के बाद से इसको सीखने के बाद आप लोग क्या करना है, ऑपरेटर के साथ में टॉप पे सेल करना है, ठीक है, और बॉटम में बाई करना है। चलिए दोस्तों थोड़ा सा डिटेल में अगेन समझते हैं। देखिए सबसे पहले क्या चाहिए आपको, प्रॉपर एक अप ट्रेंड चाहिए। अब कैसे पता चलेगा कि ये एक प्रॉपर अप ट्रेंड है, कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे देखो इसमें मिनिमम क्या चाहिए, ट्वेंटी कैंडल होना चाहिए, ट्वेंटी कैंडल होना चाहिए प्रॉपर अप ट्रेंड के लिए। यदि आपका थर्टी मिनट या फिर आप बॉडी टाइम फ्रेम का चार्ट है तो ट्वेंटी कैंडल मस्ट है। यहीं पे डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है तो यहाँ पे क्या करना, यदि सेवनटीन भी रहेगा मिनिमम तो आप कंसीडर कर सकते हैं सत्रह से बीस, ओके। या वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट है तो फिफ्टीन टू ट्वेंटी रहेगा, फिर भी आप इसको कंसीडर कर सकते हैं फिफ्टीन से ट्वेंटी।
हमने कई बार आपको समझाया है कि प्रॉपर ट्रेंड का मतलब क्या होता है, जितना अच्छा अप ट्रेंड होगा उतना अच्छा इसका रिवर्सल होगा। यदि छोटा सा अप ट्रेंड होगा तो यहाँ से क्या होगा, थोड़ा सा नीचे आएगा, एन ऊपर चला जाएगा, मीन्स कि एसएल हिट करने का चांस यहाँ पे मैक्सिमम होगा, ठीक है। तो इसलिए इस चीज को ध्यान में रखना, ट्वेंटी कैंडल होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ देखिएगा क्या है, फर्स्ट वाली कैंडल क्या होनी चाहिए, ये वाली बुलिश, मस्ट बी बुलिश, ये बियरिश नहीं, मस्ट बी बुलिश, ओके। जो नेक्स्ट कैंडल है इसके बाद वाली कैंडल, ये वाली कैंडल क्या होगी, must be bearish, must be bearish. और इसका एक और काम है, एक और काम क्या है, ये क्या करेगा, इसके बॉडी को, बियरिश कैंडल बुलिश कैंडल के बॉडी को हंड्रेड परसेंट या मोर देन हंड्रेड परसेंट कवर करेगी, ठीक है। Cover, cover body of bullish candle, bullish candle more than hundred percent, ठीक है, ओके। एसएल क्या लेंगे, तो इसी कैंडल का हाई क्या करेंगे, एसएल लेंगे यहाँ पे, ये होगा आपका stop loss. Body to body की बात होती है, शैडो की नहीं, इस शैडो की बात नहीं होती है, समझ में आ गया। अब देखो जो थर्ड वाली कैंडल है ना, ये ये होती है कंफर्मेशन कैंडल, इसलिए इसका भी बियरिश होना मस्ट है। Third candle must be bearish, must be bearish, because ये क्या है, ये है कंफर्मेशन कैंडल। और जैसे इसका लो ब्रेक हुआ, किसी ने किया, फोर्थ कैंडल फिफ्थ कैंडल, किसी ने जैसे ही लो ब्रेक किया, आप यहां पे अपनी पोजीशन शॉर्ट सेल में बना सकते हैं, ठीक है। यहां पे क्या हुआ कि आपको पता चल गया कि इसका डायरेक्शन क्या है, यहां से डाउन साइड का है, यहां डायरेक्शन क्या है, नेगेटिव है, मींस के बियरिश है, ये डाउन साइड का डायरेक्शन है इसका। तो आप यहां पे क्या कर सकते हैं, सेल साइड में ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है, सेल साइड में। अब देखो जब आपको मार्केट का डायरेक्शन पता चल चल गया कि ये नीचे आने वाला है, तो आप किसी भी सेगमेंट में ट्रेड बना सकते हैं, चाहे वो कैश हो या फ्यूचर हो या ऑप्शन हो। मेन क्या होता है, मेन तो आपको डायरेक्शन, मार्केट का डायरेक्शन फाइंड करना, ठीक है। तो यहाँ आप देखो, आप किसी में भी, चाहे आपकी मर्जी है आप कैश में करो या फ्यूचर करो या फिर ऑप्शन करो, आपको सभी जगह पे क्या होगा, यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिलेगा, बट डायरेक्शन क्लियर नहीं रहेगा तो आप क्या करोगे, आपको लॉस होगा, चाहे किसी सेगमेंट में आप ट्रेड करो आपको वहां पे नुकसान होगा, ठीक है। अब, अब दोस्तों यहाँ पे सीखेंगे टारगेट कैसे फाइंड करेंगे। एसएल कंसीडर करते हैं फाइव हंड्रेड और इसका लो ये है आपका एंट्री पॉइंट फोर एट्टी, ठीक है। एसएल कितना हो गया फाइव हंड्रेड, एंट्री 480, तो इसका डिफरेंस लेंगे 500 माइनस 480 20। अब देखो, अब एग्जिट कहाँ होंगे, एग्जिट या टारगेट 480 माइनस 20 इक्वल टू 460, 460 पे आपको एग्जिट हो जाना है। अब देखिए, अब इसमें आपको क्या लग रहा है, इस चार मतलब इससे आपने क्या सीखा कि आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, एंट्री पॉइंट कहाँ होगा, आपका टारगेट कहाँ होगा। अब आप ब्लाइंड ट्रेड नहीं करेंगे, आपको पता है कि मेरे को मैक्सिमम मेरा रिस्क कितना है, मेरे को मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है, क्योंकि आपके पास में अब आपका एसएल है, ठीक है। अब देखिए आपने यहाँ पे क्या किया, 100 क्वांटिटी सेल किया, ठीक है, तो ट्वेंटी रुपीज पर शेयर आपको क्या हुआ, यदि एसएल हिट करता है तो आपको मैक्सिमम जो लॉस है कितने का है, 2000 का, और यदि प्रॉफिट होता है मीन्स कि 460 आता है तो आपको मैक्सिमम जो प्रॉफिट है 2000 का। आपको दोनों चीज पता है, अब आप ब्लाइंड ट्रेड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसमें आपको क्या करना है, वन इस टू वन का टारगेट लेके चलना है। अभी आपको बेसिक बता रहे हैं, ये क्या है, बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसके हेल्प से आप स्विंग ट्रेड इजिली कर सकते हैं, बट इंट्राडे के लिए थोड़ा सा एडवांस टेक्निकल को फॉलो करना होगा। ओके, तो आगे आपको बताएंगे एडवांस टेक्निकल जिसमें आप one is to three, one is to five तक का टारगेट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही क्लियरली हमने आपको समझाया Bearish Engulfing पैटर्न क्या होता है, किस तरीके से आप इसको चार्ट पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो चलिए अगेन चार्ट पे अब समझते हैं। यहाँ पे देखिए हमने क्या बताया आपको, सबसे पहले क्या देखना है, प्रॉपर अपट्रेंड। तो अब यहां देखो आप, प्रॉपर अपट्रेंड है, यहां पे मोर देन 20 कैंडल है। ये क्या है, एच फोर टाइम फ्रेम का चार्ट है, फोर एच का चार्ट है ये। अब यहां पे देखो प्रॉपर अपट्रेंड ये कहां पे फॉर्म हुआ है, बिल्कुल टॉप पे। हमने क्या कहा, जो फर्स्ट वाली कैंडल है मस्ट बी बुलिश, ये वाली बुलिश है। सेकंड वाली क्या होनी चाहिए, बियरिश होनी चाहिए। थर्ड वाली क्या होनी चाहिए, बियरिश होनी चाहिए। और ये, ये क्या करेगा, इसके बॉडी को 100% कवर करेगा। आप देख सकते हैं ये क्या कर रहा है, 100% कवर कर रहा है। एसएल क्या होगा, इस कैंडल का हाई होगा एसएल। आपको एंटर कब करना है, तो इस कैंडल का लो जैसे ही ब्रेक होगा आपको यहाँ पे सेल साइड में एंट्री बनानी है, ठीक है। अब देख सकते हैं यहां से क्या हुआ, नीचे। टारगेट क्या लेंगे, तो एसएल और एंट्री पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस होगा वो यहां से डाउन साइड टारगेट होगा। ओके, तो यहां पे आप देख रहे हैं कि क्या हुआ, प्रॉपर एक अप ट्रेंड क्या हुआ, यहाँ से डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट हो गया। जैसे ये पैटर्न फॉर्म हुआ यहाँ से गिरावट हुई। तो इस तरीके से आप इस पैटर्न को चार्ट पर आइडेंटिफाई करके ट्रेड बना सकते हैं। दोस्तों काफी डिटेल में हमने समझाया है, फिर भी कोई डाउट होगा तो डाउट आप पूछ सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा बोलना चाहूंगी आप लोग क्या करेंगे, telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, public telegram channel है। इसमें होल डे आपको चार्ट सेंड करते हैं। होल डे आप देखो यहाँ पे, ठीक है, इंट्राडे में जो मूवमेंट होता है मार्केट में वो यहाँ पे सेंड कर देते हैं, जिससे क्या होता है आपको लाइव मार्केट में सीखने का मौका मिलता है। तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई आपको पैसे नहीं देना, तो आप चाहें तो इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा यदि आप लोग सीखना चाहते हैं स्टॉक मार्केट बेसिक से लेकर के एडवांस तक, शेयर मार्केट क्या होता है, स्टॉक मार्केट क्या होता है, पूरा मैकेनिज्म कैसे वर्क करता है, यहाँ से लेकर के एडवांस तक, मीन्स के टेक्निकल, ऑप्शन, स्ट्रेटजी, एवरीथिंग, तो आप Nivesh Academy ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बेसिक से दोस्तों देखो स्मार्ट निवेश का क्लास है एक, जिसमें आपको बेसिक सिखाया जाता है। ओके, सेकेंड है आपका टेक्निकल, टेक्निकल और ऑप्शन का क्लास, दोनों में एडवांस टेक्निकल आपको सिखाया जाता है। जो क्लास है, क्लास का मोड टोटली ऑनलाइन है, कोई वीडियो नहीं है जो आपको हमने रिकॉर्डेड वीडियो दे दिया, बस मेरा काम हो गया और आपका डाउट आपके पास रह गया, बिल्कुल भी नहीं। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, एट ए टाइम क्लास में आप पूछ सकते हैं। प्रॉपर टेस्ट होता है, प्रॉपर क्लासेस होते हैं और साथ में आपको हमारे तरफ से life time live market support भी मिलता है। तो आप चाहें तो किसी भी क्लास के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आशा करते हैं आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।